हाई गाईस वेलकम टो दी फ्लेक्टोनिस लैब तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को LCD LED TV का जो प्रोग्रामें बेल आईसी होता है इस आईसी के बारे में details में discussion करूंगा यह जो आईसी है यह किस तरीके से काम करता है और कौन सा पीन किसलिए use किया जाता है इसके बारे में भी आपको details में समझाओंगा ताकि repairing करते time आपको इसके बारे में अच्छे से पता चले कि कहां पे आपको कितना voltage मिलना चाहिए और क सब्सक्राइब कर लिजेगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो सबसे पहले आप यह जान लिजिए कि हमारे टीवी के अंदर जो मादर बोड़े उसके अंदर किस नंबर का IC लाग रहता है मैं नौर्माल टीवी के बात कर रहा हूं कोई Android टीवी के नहीं बात कर रहा ह तो सबसे पहला जो नंबर होता है वो होता है W25Q16 दूसरा होता है W25Q32 तीसरा होता है W25Q64 और चोथा होता है W25Q128 दूस्तो यह जो चार IC का नंबर मैं आप लोग को बताया यह चारों के चारों नौर्माल LCD LED TV के अंदर मिलता है और यह सारे के सारे प्रोग्रामेवेल IC है नौर्माल TV के इन चार IC के बारे में बताऊंगा कि इसका कनेक्शन किस तरीके से किया रहता है और इसको किस तरीके से मेजरमेंट किया जाता है LCD LED TV रिपेरिंग करते टाइम और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को Android TV का प्रोग्रामेवेल जो EEMC IC है उसके बारे में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से प्रोग्राम करना है तो चलिए सबसे पहले यह जो आप नमबर देख रहे होंगे W25Q32 नमबर का यह IC है इस IC का जो फस्ट नमबर का जो पीन है यह हमारा CS के लिए हो गया क्यूंकि CS एक सौट कोड नमबर है तो CS का मतलब हो कि चीप सिलेट इनपूट मतलब आपको चीप को सिलेट करने के लिए यानि कि IC को सिलेट करने के लिए यह हमारा पीन इस्तेमाल किया जाता है और उसके बाद हमारा जो दूसरे नमबर का पीन है यह हो गया हमारा डेटा आउटपूट के लिए उसके बाद तीसरे नमबर का पीन हो गया हमारा जो राइट पोटेक्शन इन्पूट के लिए मतलब इन्पूट पे जो भी सिगिनल होगा उसको ठी सही तरीके से पोटेट करने के लिए हमारा तीसरे तीन नमबर का पीन है वो इस्तेमल किया जाता है और उसके बाद जो चान नमबर का पीन है ये हमारा ग्राउंड के लिए तो सबसे पहले बात है कि अगर जब भी आपको कोई रिपेरिंग करना है टीवी क्या तो उसका प्रोग्रामे वेल आई सी सही से काम करना है कि नहीं इसके लिए आपको जो में तीन लेक्स का ध्यान में रखना होगा ये भी मैं आपको बताओंगा सबसे पहले मैं आपको बता देता होगी इन सारे पीन्स के बारे में तो चान नमबर जो पीन है हमारा ये होगा हमारा ग्राउंड के लिए मतलब हमारे TV को सही तरीके से फिर से reset करने के लिए यहां पे signal दिया जाता है जिसके जरी हमारा जो TV है वो starting से सही तरीके से on होता है boot में कोई भी problem नहीं होता है उसके बाद हमारे जो art number का पीन है यह होगे हमारा VCC के लिए तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आप कोई भी TV रिपेरिंग करोगे बोर्ड रिपेरिंग करोगे तो आपका जो जो प्रोग्रामे वेल आज सी है यह सही है कि नहीं इसको चेक करने के लिए आपको जो चान नमबर पीन 8 नमबर पीन और 6 नमबर पीन आपको चेक करना होगा तो जो चान नमबर पीन यानि कि ग्राउंड और 8 नमबर पीन विजिस है यहाँ पे आपको 3.3 वोल्ट मिलेगा तो आपको यह तो माल्टिमिटर से पता चल जाएगा लेकिन जो 6 नमबर पीन से हमें जो signal मिलेंगे इस signal को measurement करने के लिए आपको DSO की जोरवत होगी क्योंकि जो signal होता है, clock signal इसको measure करने के लिए जो multimeter आते वो बहुत ही मेहगा आता है अगर आपने छोटा सा micro ले लिया है तब भी आप measure कर सकते हो लेकिन अगर आपको clock signal को अच्छे तरीके से समझना है अच्छे तरीके से measurement करना है तो आपको DSO की जोरत होगी आप multimeter से नहीं चक कर पाओगे सही तरीके से दोस्तो यह था कुछ programable IC के बारे में जान करी तो यह जो programable IC है यह बहुती महतुपुन है LCD LED TV के अंदर और क्यों है यह भी मैं आपको बता दीता हूँ कि अगर आप मान लीजिए किसी TV के अंदर नया पैनल इनिस्टॉल कर रहे हो लेकिन पहले बारा जो पैनल इनिस्टॉल किया हुआ था उसका जो है मतला रेजूलेसन है कुछ अलग था लेकिन आपने जो नया पैनल इनिस्टॉल कर रहे हुआ उसका कुछ रेजूलेसन अलग है तो उस रेजूलेसन को सेट करने के लिए हमें इसे programable IC को flash करना होता है जिसके जरी यह हमारा जो पैनल के अंदर जो पिक्चार है वो सही सलामत हमें देखने को मिलता है और उसके अलबा कही बाड ऐसा भी होता है कि हमारा जो programable IC के अंदर जो program होता है वो corrupt हो जाता है जिसके बाध हमारा सारे जागा पे voltage सही होने के सही है फिर भी हमारा टीवी जो है इस टनबाई से रिलिजन नहीं होता है इस टनबाई से कभी ओनी नहीं होता है उस टाइम भी हमें यह जो प्रोग्रामेवल आईसी है इसको निया सौप्टेर डालके टीवी को जो है ओन करना पड़ता है तो अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए और भी इसके रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो और अगर इस वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक जोरूर किजिए और आपने साड़े इलेक्टोनिक्स टेक्निसियन के पास इसे वीडियो को स्यार कर दिजिएगा और चैनल को भी सब्स्राइब करके जूरे र